दक्षिन भारत से जुड़े दो आतंकी उत्तर प्रदेस में आने की सुचना के बाद जहां पूरे प्रदेस में अलट है वहीं प्रदेस के सिधार्थ नगर जीले में इसको लेकर सुरक्षा एजंसिया नेपाल बॉर्डर पर अलट दिखाई पड़ रही है यह जीला भारत नेपाल बॉर्डर का जीला है जीले के बॉर्डर पर 68 किलो मीटर खुली सीमा है अब खुली सीमा होने और आतंकियों के नेपाल भागने की सुरक्षा एजंसियों के अलट के बाद यह बॉर्डर पर काफी समवेदन सील माना जा रहा है जिसको लेकर बॉर्ड पर तैनात SSB के अधिकारी और जवान भारत से नेपाल जाने और नेपाल से भारत आने माले हर वैक्ति और वाहनों की चेकिंग के साथ आधार कार्ड पहचान पत्र भी देख रही है वहीं नेपाल बॉर्डर पर लग गे उत्तर प्रदेश पुलिस के जवान भी बॉर्डर प पहनी SSB के जीले ने कमांडेर अमिसी नेपाल बॉर्डर पर अलट को लेकर बताया कि दो दिन पहले उच्च मुख्याले से हमारे पास दो नाम और फोटो आया है एक का नाम ख्वाजा मेनू दीन और दूसरे का नाम अब्दूल समध है जो ISI आतंकी संगठन से जुड़े ह हो सकते हैं ऐसा अलट आया है जो नेपाल बॉर्डर पार कर देश छोड़ने की फिराख है इसी को लेकर सभी सीमा चौक्यों पर अलट कर दिया गया बिना चैकिंग के कोई भी बॉर्डर पार नहीं कर पा रहा है कर दो नहीं कर दो गया है कर दो कर दो कर दो कर दो कि आने जानों को लिए कि सब्सक्राइब से चुकी रिलेटर है क्या एलेट आया और क्या ब्याउस्था है निया चीज निया क्या जा रहा मतलब एलेट में अभी हम लोग जैसे पहले जो आप हम लोग इलर्ट होते थे तो सामान उगरा की चेक करते थे अब हम आदमियों पे निगाह रहे हैं उनके प्रॉपर आइडी वगरा वेरिफाई कर रहे हैं जो जाने वाले जिनको सब्सक्राइब उनसे पूस्ताच कर रहे हैं और इंचोर कर रहे हैं कि कोई बेस बदल करके या हर एक पूस्त ले रहे हैं और हमें जहां तक सूचना मिल रही है कि हमारे सभी जमान पूरी ततपरता के साथ में अपने कारे को अज्याम दे रहे हैं हमारे पास फोटोग्राफ आये थे दो आयस आयस से जुड़े हुए कहा जा रहा है दो मिलिटेंट के ख्वाजा मौईनुद्दीन और दूसरा अब्दुर्स सम्मध दो दिन पहले इनका इलर्ट जारी हुआ था साथ में फोटोग्राफ पी आये थे हमने सभी चौकियों प पास पर जो चेक कर रहे हैं उनके पास इनकी फोटो मौजूद है तो हर सक्या लोगों से उस फोटो को मिला मिलान कराया जा रहा है और हमारा यही प्रयास है कि हिस्खुली सीमा का कोई लाव इताना सके है